Mukesh Ambani के बेटे Anant Ambani ने कट्टर मुस्लिम समर्थक shahrukh खान से जहां मंच पर जय जय श्री राम बुलवा दिया, वहीं mukesh Ambani ने तीनों खानों को एक मंच पर नचवा करके उनकी औकात दिखा दी कि जो shahrukh खान कहा करता था कि तीनों खानों को एक साथ लाने में चड्डी बनियान तक बिक जाएगी, आखिर उस shahrukh खान, आमिर खान और सलमान खान को एक मंच पर ही इन लोगों ने मुजरा करवा दिया और mukesh Ambani ने इनकी औकात दिखा दी। वहीं रिहाना, जो कि गायिका और डांसर कही जाती है, जिसने भारत को गरीब देश कहा था, किसान आंदोलन का समर्थन किया था, खालिस्तानियों का समर्थन किया था और कहा था कि भारत एक फकीर देश है, भिखमंगा देश है, उसी रिहाना को भारत में बुलवा करके उससे ताता थैया करवाने वाले mukesh Ambani ने यह दिखा दिया कि भारत गरीब देश नहीं है। वहीं इस रिपोर्ट में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि आखिर mukesh Ambani ने इस बात को भी साबित कर दिया कि दरअसल दहेज लेना कोई गलत काम नहीं है। और इस तीन से पाँच मिनट की रिपोर्ट में हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive india. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोग को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर। दरअसल आपको बताते चले कि mukesh Ambani के बेटे Anant Ambani और उनके होने वाली बहू radhika merchant ने इस बात को साबित कर दिया है कि भारत में दहेज लेना गलत नहीं है। आखिर इन लोगों ने साबित कैसे किया है, उस बात को भी जरा समझ लीजिए। हम Anant Ambani की कोई बुराई नहीं कर रहे हैं, लेकिन Anant Ambani और radhika merchant की जोड़ी एकदम अच्छी नहीं लग रही है, क्योंकि एक तरफ जहां radhika merchant एकदम स्लिम है, फिट हैं, वहीं Anant Ambani के चेहरे का और शरीर का साइज आप देख सकते हैं, लेकिन इन लोगों की जोड़ी एकदम फिट नहीं बैठती। लेकिन radhika merchant ने आखिर Anant Ambani को अपना दूल्हा बनाना कैसे कबूल कर लिया, जबकि radhika merchant खुद अरबपति है, एक कंपनी की सीईओ है, और सिर्फ सीईओ नहीं बल्कि वो उस कंपनी की मालकिन भी है, क्योंकि वो अपने पिता की इकलौती बेटी है, अरबों की मालिक है। अब जरा सोचिए कि जो लड़की अरबों की मालिक हो, जो लड़की अरबों की मालिक हो, वो किसी को भी अपना दूल्हा चुन सकती थी, अपने से ज़्यादा स्मार्ट हैंडसम लड़के को चुन सकती थी, ला-, लेकिन आखिर उसने Anant Ambani को ही क्यों चुना? इससे साफ-साफ पता चलता है कि कोई भी लड़की चाहती है कि उसका पति उससे बेहतर हो, उससे ज़्यादा पैसा वाला हो, उससे ज़्यादा धन वाला हो, उससे ज़्यादा पहुंच वाला हो, उससे ज़्यादा पावर वाला हो। तो आखिर अगर लड़के अगर शादी के लिए अगर दहेज लेते हैं तो कोई भी गलत काम नहीं करते, क्योंकि हम दहेज के खिलाफ बोलना शुरू कर देंगे, हम दहेज के विरोध करना शुरू कर देंगे और तब हम शुरू करेंगे जब कोई भी सरकारी नौकरी वाली लड़की जो है किसी बेरोजगार युवक से शादी कर लेगी, जब कोई करोड़पति लड़की जब कोई भिखमंगे से शादी करेगी, तब हम दहेज का विरोध करना शुरू कर देंगे। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोई भी लड़की चाहती है कि उससे उसको धनवान पति मिले, उससे बेहतर पति मिले, चाहे उसका रंग कैसा भी हो, चाहे उसका साइज कैसा भी हो, चाहे उसका उम्र कैसा भी हो। बहुत सारी ऐसी तस्वीरें भी सामने आती रहती है जिसमें आप देखते होंगे कि 20 साल की लड़की 50 साल के व्यक्ति से शादी कर लेती है। आखिर उसका कारण क्या होता है? उसका कारण होता है पैसा। अगर लड़की अगर पैसा देखकर शादी करती है तो अगर लड़के वाले अगर दहेज लेते हैं तो कहीं से भी कोई भी गलत नहीं करते। यहाँ पर हम Anant Ambani की कोई बुराई नहीं कर रहे हैं, क्योंकि Anant Ambani ने ये पैसा कोई चोरी और डकैती करके नहीं कमाया है। Anant Ambani का परिवार, Mukesh Ambani कितना धार्मिक परिवार है ये आप सभी जानते हैं। और इस बात से Mukesh Ambani से लोगों को सीखने की ज़रूरत है कि हजारों करोड़ रुपया इस pre-wedding में, यानी कि ये शादी भी नहीं हो रही है, pre-wedding हो रही है, इसमें हजारों करोड़ रुपए खुलेआम खर्च किया जा रहा है। वैसे लोगों को उसकी औकात दिखाई गई जो shahrukh खान एक इंटरव्यू के दौरान कहा करता था कि सलमान खान, shahrukh खान और आमिर खान तीनों को एक साथ मंच पर लाने में लोगों का चड्डी बनियान तक बिक जाएगा। उस shahrukh खान, सलमान खान और आमिर खान को उसकी औकात Mukesh Ambani ने दिखाई और तीनों से भांगड़ा डांस करवाया। वही रिहाना जो कि कहा करती थी कि भारत एक भिखमंगा देश है, उसी रिहाना को 74 करोड़ रुपए देकर भारत बुलवाते हैं और उसे मुजरा करवाते हैं। वही आपको इस बात से भी सीखने की ज़रूरत है कि हजारों हजारों जानवरों का भी पेट पालने का काम Ambani परिवार करता है। वहीं Ambani परिवार से इस बात को भी सीखने की ज़रूरत है कि आजकल थोड़ा सा पैसा हो जाने के बाद लोगों में कितना घमंड आ जाता है। वहीं ये लोगों ने अपने गांव जाकर के, जामनगर में जाकर के, गुजरात के जामनगर में जाकर के pre-wedding कराई। इतना ही नहीं, अपने तमाम गांव वालों को कैसे Mukesh Ambani और उनकी होने वाली बहू radhika merchant खुद से खाना परोस रही थी, इससे साफ-साफ पता चलता है कि इन बड़े लोगों में एक प्रतिशत भी घमंड नाम का चीज़ नहीं है, अभिनाम अभिमान नहीं है। और तभी तो ये लोग इतनी तरक्की कर रहे हैं, ये लोग इतने धार्मिक हैं, ये लोग इतने ज़्यादा अपने से छोटों का, अपने गांव वालों का ख्याल रखते हैं। जबकि आज के समय में कोई अगर शहर जा कर के बस जाता है तो अपने बच्चों की शादी शहर में ही करता है, गांव वालों को भूल जाता है। उन गांव वालों को Mukesh Ambani का परिवार नहीं भूला, जामनगर जाकर के उन लोगों को अपने हाथों से कैसे परोस परोस करके खाना खिलाया। वहीं आपको बताते चले कि तीनों खानों को भी नचवाने का काम शाहरुख खान को, आमिर खान को और इसके साथ साथ सलमान खान को इन्होंने नचवा करके इनका औकात दिखा दिया। रिहाना को भी उसका औकात दिखा दिया। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? क्या आपको भी लगता है कि इस देश में दहेज लेना एकदम सही है? अगर लड़की अपने से बेहतर लड़के को तलाशती है तो अगर लड़का अपना अगर दहेज अगर लेता है तो कोई गलत नहीं करता है। दहेज लेना कहीं से भी कोई भी गलत नहीं है और दहेज लेना तब से गलत हो सकता है कि जब कोई नौकरी पेशा लड़की, जब कोई सुंदर लड़की किसी बेरोजगार लड़की से, लड़के से शादी कर लेगी, जब कोई नौकरी पेशा लड़की, सरकारी नौकरी वाली लड़की किसी बेरोजगार युवक से शादी करेगी, अपने से कमतर युवक से शादी करेगी, तब हम भी दहेज का विरोध करना शुरू कर देंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। इस मुद्दे पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्रिया देना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।